22 मई, बड़ा रविवार, सूर्य को जल देने वाले लोटे में डाल दें यह एक चीज, सात पुश्ते तक करेगी राज, गरीबी भूल जाएगी घर का रास्ता। सूर्य को सर्वती साक्षी भूतम कहा गया है, सब कुछ देखने और सुनने वाले देव सूर्य जो प्रत्यक्ष देव हैं और उनको नित्य जल अर्पित किया जाता है, उनकी पूजा की जाती है। लेकिन सूर्य को अगर जल देते समय कुछ विशेष वस्तु अर्पित करें तो हमारी मनोकामनाएँ अतिशीघ्र पूरी होती है। लेकिन सूर्यदेव को जल अर्पित करने का विशेष विधान भी है। धार्मिक दृष्टि से तो हम सूर्य को जल देते ही हैं, लेकिन इसके फायदे भी बहुत होते हैं और आज हम आपके साथ बहुत सारी बातें करेंगे। देखिए, सूर्य जो है पिता के कारक हैं, आत्मा के कारक हैं, मान सम्मान के कारक हैं और सुख समृद्धि देने वाले सूर्य ग्रह हैं। और अगर सूर्य को सूर्य को जल आप सही तरीके से अर्पित करें तो कुंडली के सारे दोष भी समाप्त हो जाते हैं। सूर्य का दिन है रविवार, और रविवार के दिन अगर विशेष वस्तु का दान करें तो आपके जीवन के कष्ट कम होते हैं। सूर्यदेव की जो लोग पूजा करते हैं उनके जीवन में शत्रु विरोधी उन्हें ज़्यादा परेशान नहीं करते, क्योंकि वो शत्रुओं पर विजय प्राप्त कर लेते हैं। और सूर्यदेव की पूजन में आपका भाग्य और राजयोग भी बनता है। तो अगर सूर्यदेव को जल अर्पित करते हैं तो कुछ बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। एक बात सबसे पहले जान लें कि सूर्यदेव को जल अर्पित करते समय हमेशा तांबे के ही लोटे का यूज करें, तांबे का पात्र यूज करें, क्योंकि तांबे का पात्र सूर्यदेव का कारक माना जाता है। और अगर आप तांबे के पात्र से जल अर्पित करते हैं तो सूर्य मजबूत होते हैं आपकी कुंडली में और सूर्यदेव की कृपा भी बरसती है। सूर्य तांबे तांबे का जो कारक है वो सूर्य यानी कि कारक माना जाता है, इसलिए तांबा काफ़ी शुद्ध होता है, इसलिए इसी से आप सूर्य को जल देने का प्रयास करें। इसके साथ ही साथ आपको इसके फल भी कई गुना मिल जाते हैं। भूल कर भी स्टील का बर्तन यूज ना करें, प्लास्टिक का बर्तन यूज ना करें। वैसे तो अगर आप कोशिश करें कि तांबे का लोटा ही यूज करें, और अगर आपके पास नहीं है तो आप स्टील का कर सकते हैं, लेकिन भूल कर भी प्लास्टिक का ना करें। इन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखें। सूर्य को जब आप जल अर्पित कीजिएगा तो उसके विशेष प्रयोग होते हैं। सबसे पहले तो कुछ तरीके हैं जिन्हें जानना बहुत ज़रूरी है। सूर्य उदय से पहले आप बिस्तर छोड़ दें और अपनी नित्य क्रियाओं से निवृत्त होकर स्नान ध्यान करके स्वच्छ वस्त्र धारण कर लें। और फिर आप रविवार के दिन लाल वस्त्र धारण करें तो ज़्यादा अच्छा है, वो भी सूर्य को जल देते समय लाल वस्त्र धारण करके ही करें। सूर्य उदय जब हो रहे हों तब जल दे दें तो अच्छा है। अब एक बर्तन में जल ले लें, थोड़ी सी मिश्री डाल दें। सूर्य को मीठा जल देने से आपके कुंडली में रक्त संबंधी समस्याएं दूर हो जाती है और मंगल ग्रह भी मजबूत होता है और मंगल से जो कष्ट मिलते हैं वो कम हो जाते हैं और आपके पारिवारिक जीवन की जो समस्याएं वो कम हो जाती है। अगर आप चाहते कि जीवन में खूब धन मान सम्मान यश की प्राप्ति हो तो आप रविवार के दिन बरगद का एक पत्ता ले लें, उसमें हल्दी से स्वास्तिक बना के सूर्यदेव को दिखाएं और अपने धन के स्थान पर रख लें तो धन बरसता है। दोस्तों, सूर्यदेव को जल अर्पित करते समय एक खास मंत्र का जाप जरूर करें।
मंत्र कुछ इस प्रकार से है। ओम आदित्याय नमः। इस मंत्र को आप जप करके सूर्यदेव को जल अर्पित करें तो जल वाले लोटे में काला तिल एक चुटकी ज़रूर डाल लें। जी हाँ दोस्तों, जल वाले लोटे में एक चुटकी काला तिल डाल के जल अर्पित करें तो आपको इस घर में सुख समृद्धि बढ़ती है और नौकरी व्यापार में तेज़ी आती है और सात पुश्ते तक धन की कमी नहीं आती। या फिर आप चाहें तो लोटे में आप एक चुटकी हल्दी डालकर सूर्यदेव को जल अर्पित करें सीधे हाथों से तो इससे भी विशेष लाभ होता है। और सूर्यदेव की तीन बार परिक्रमा करें, सूर्यदेव को नमस्कार करें और पौराणिक कथाओं में सूर्य की उपासना रविवार के दिन करने से विशेष फलों की प्राप्ति होती है। आपका यश बढ़ेगा, कीर्ति बढ़ेगी, आपका स्वास्थ्य भी बेहतर होगा, मन भी काफ़ी मज़बूत होते हैं। शीघ्र धन प्राप्ति के लिए आप सूर्यदेव को जल अर्पित करते समय जल वाले लोटे में एक ग्यारह लाल मिर्च के दाने डाल लें और फिर सूर्यदेव को जल अर्पित करें और सिर और फिर प्रार्थना करें शीघ्र धन प्राप्ति के, तो जल्द से जल्द आपको धन की प्राप्ति होती है। रविवार के दिन सूर्यदेव को जल अर्पित करते समय जल वाले लोटे में लाल पुष्प डाल के दें तो विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। सूर्यदेव जल्द प्रसन्न हो जाते हैं और आपकी सभी मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। तो दोस्तों, इन वस्तुओं में से आप कोई भी वस्तु डाल के सूर्यदेव को जल अर्पित ज़रूर करें तो आपकी गरीबी घर का रास्ता भूल जाएगी, जन्मों जन्मों की गरीबी मिट जाएगी। तो कमेंट में जरूर लिखें जय सूर्यदेव। साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय सूर्यदेव।